स्कॉटलैंड में टोजर नामक बिल्ली ने अपने जीवकाल में तीस हजार चूहों को पकड़ा था। उसे श्रद्धांजलि देने के लिए एक टावर बनाया गया है। सबसे पहला cat शो 1871 में लंदन में आयोजित किया गया था। विश्व में 500 मिलियन से भी अधिक पालतू बिल्लियां हैं, जिनमें से लगभग 40 ब्रीड की पहचान हो चुकी है। कहीं कहीं बिल्लियां इतनी महंगी हैं कि एक बिल्ली दस हजार डॉलर से भी अधिक की मिलती है। बिल्ली की सबसे बड़ी खूबी यह है कि यह कितनी ही अधिक ऊंचाई से गिर जाए, इसको कुछ नहीं होगा। बिल्ली की पेशाब अंधेरे में भी चमकती है। हर साल लोग अपने पालतू कुत्तों और बिल्लियों की खुराक पर तीन लाख सत्तावन अरब रुपए की राशि खर्च कर देते हैं। बिल्लियां अपनी पूंछ की लंबाई से सात गुना ज्यादा ऊंचाई तक कूद सकती हैं। अमेरिका में हर साल लगभग चालीस हजार लोग बिल्ली के काटने का शिकार होते हैं। मादा बिल्ली चार माह की होने के बाद गर्भवती हो सकती है। मादा बिल्ली एक साथ एक से लेकर नौ बच्चों को जन्म दे सकती है। अब तक बिल्ली द्वारा एक ही बार में सबसे ज्यादा पैदा किए गए बच्चों की संख्या उन्नीस है। इनमें से मात्र पंद्रह जीवित बच पाए थे। एक साथ जन्मे बिल्ली के बच्चों के पिता अलग अलग हो सकते हैं। हर साल सिर्फ चीन में ही चार मिलियन बिल्लियां खाई जाती हैं। बिल्लियां दिन में तेरह से चौदह घंटे सोती हैं। ये अपनी सत्तर प्रतिशत जिंदगी तो सोने में बिता देती है। एक बिल्ली पंद्रह साल तक अलास्का में मेयर बनाई गई थी। काली बिल्ली को जापान में लक्की माना जाता है। प्राचीन मिस्र में लोग अपनी बिल्लियों के मरने के शोक में अपनी आईब्रो मुंडवा देते थे। बिल्लियों से संबंधित अंधविश्वास का जन्म इराक में हुआ था। क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे कि दूध पीना बिल्ली के स्वास्थ्य के लिए बहुत खराब होता है? सच तो यह है कि दूध में लैक्टोज होता है और ये लैक्टोज को पचा ही नहीं पाते हैं। इन्हें कभी भी दूध नहीं दिया जाना चाहिए।